सतना जिले के पनगरा गांव में एक अजीबोगरीब मंदिर है जिसे अजान बाबा के नाम से जाना जाता है। अजान बाबा जिसका मतलब है जिसे आज तक कोई जान नहीं पाया। मंदिर के गर्भगृह में भगवान हनुमान की प्रतिमा विराजमान है, जो पास के ही तालाब में सैकड़ों वर्ष पहले अजान बाबा के पेड़ के पास से मिली थी। मंदिर के बगल में एक कुआं है जिसकी मान्यता है कि उसका जल अमृत समान है। जब गांव में भीषण अकाल पड़ा था, नदी नाले गांव भर के कुएं सब सूख गए थे, तब भी यहाँ का जल नहीं सूखा और गांव के लोग प्यास बुझाने के लिए सिर्फ यहीं आया करते थे। इसके अलावा और कहीं पानी नहीं मिलता था। मंदिर के पुजारी राकेश महाराज ने बताया कि यहाँ एक विशालकाय वृक्ष है जो कई औषधीय गुणों से परिपूर्ण है, जिससे कई तरह के रोग ठीक होते हैं। यह एक अनजान वृक्ष है जिसे आज तक कोई पहचान ही नहीं पाया। कई वनकर्मी और अधिकारी आए, लेकिन इस वृक्ष का पता नहीं चला। ठीक इसी वृक्ष के समीप हनुमान जी की मूर्ति मिली, जिसे इसी वृक्ष के नीचे स्थापित किया गया और अजान बाबा के नाम से यह प्रसिद्ध हुआ। मंदिर का शिखर बहुत ही अद्भुत है, जिसमें राम, सीता और लक्ष्मण की अनोखी मूर्ति बनाई गई है, जो काफ़ी आकर्षक है। इन तीनों की अनुपम झांकी जेल से छूटे एक कैदी के द्वारा बनाई गई है। स्थानीय लोगों ने बताया कि कैदी की मनोकामना अजान बाबा ने पूरी की थी, इसीलिए उसने उनकी झांकियों का निर्माण खुद से किया था।
मेरा नाम राकेश पांडे है।
पंडित जी, यहाँ की क्या महिमा है और अजान बाबा का नाम अजान बाबा कैसे पड़ा? और
यहाँ प्रभु का निवास एक पेड़ में था, उसका नाम है अनजान।
जी।
उसको कोई आज तक जाना नहीं है।
जी।
बहुत से लोगों को दिखाया गया, पूछा गया, यहाँ तक भी रिसर्च में भी लोग किए, उसको देखे तो उसमें भी नहीं बता रहे, मतलब कि अभी कोई नहीं बता कि इसका पेड़ है, इसलिए इसका नाम अनजान। चाहे अनजान नाम समझिए या कि जिसकी कोई जानकारी नहीं हो, कोई जानता न हो उस नाम से।
हाँ, जैसे नांग का घेरा है, इतना मोटा पेड़ था ये इसी में हनुमान जी जो है ये अंदर है, यही में लटकाए रहे।
जी। हाँ। अच्छा।
हाँ,
क्या इस पेड़ की विशेषता क्या थी?
इसमें जैसे औषधि, हाँ, इसकी पत्ता खा ले, कोई भी मर्ज हो सब खत्म।
जी।
हर मंगलवार को यहाँ आता हूँ। यहाँ आने से सारी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। जो भी इच्छा भगवान की रहती है हम मांगते हैं तो पूरी करते हैं। और यहाँ इस मंदिर की विशेषता है कि यहाँ बहुत पुराना मंदिर है।
क्या विशेषता है इस मंदिर की?
यहाँ कई गांव के लोग आते हैं दर्शन करने के लिए और विशेषता है कि जो भी मनोकामना वो मन्नत मांगते हैं वो पूरी करते हैं।
पूरी कर।